हेलो दोस्तों क्या आप जानना चाहते हैं कि आपके मुवाइल में कितने 5G बैंड होना चाहिए जिससे फ्यूचर में आपका मुवाइल 5G को सपोर्ट करेगा जान लीजिए काम की चीज़ है तो चले शुरू करते हैं और कुछ नया जानते हैं वैसे तो आपके मुवाइल मे केवल एक ही 5G band होगा तब भी आपके mobile में 5G support करेगा लेकिन इसके दो condition है पहला condition यह है कि आपके mobile में N78 band होना चाहिए वह इसलिए क्योंकि starting के जब इंडिया में 5G launch होगा तो वह N78 band पर ही launch होगा वह इसलिए क्योंकि इसमें cost कम आने वाला है और जल्दी implement हो जाएगा और दूसरा reason यह है कि आप कम traveling करते हों यदि आप ज़्यादा traveling करते होंगे तो आपको 5G के network में issue आ सकती है यह issue क्यों आएगा हम एक example के तुरु समझते हैं माल लीजिए आप भोपाल में रहते हैं और वहाँ पास जो 5G launch हुआ है वो N78 band पर हुआ है इस condition में आपके mobile में 5G support करेगा और किसी reason वर्स आप यहाँ से shift हो रहे हैं हैदरावाद में और वहाँ पर जो 5G launch हुआ है वो है N77 band या फिर N73 band पर तो इस condition में आपके mobile में 5G support नहीं करेगा वो इसलिए क्योंकि आपके mobile में जो 5G का band हुआ के वल एक ही है N78 band तो इस condition में आपके network में issue आ सकती है यदि आप कम traveling करते हैं तो आपके mobile में 1-2 5G band होगा ता असानी सा आपका mobile survive कर जाएगा लेकिन आप ज़्यादा traveling करते हैं तो आपके mobile में ज़्यादा ज़्यादा 5G band होना चाहिए इसका मतलब यह नहीं है कि आपके mobile में 20 5G band हो या फिर 50 5G band हो तब ही आपके mobile में 5G support इसके अलावा आपके mobile में 40 या फिर 41 5G band होना चाहिए जिससे आपके mobile में all India में कहीं भी आप जाएंगो तो आसानी सापके mobile में 5G को support करेगा यदि आपके पास 5G phone है तो आप अपने mobile में चेक कर सकते हैं कि आपके mobile में N78 band है कि नहीं है यदि है तो comment section में ज़रू हैं तो आप यह चारों 5G band को आसानी से चेक कर सकते हैं यदि उन mobile में यह सभी 5G band होगा तो अभी आप उस smartphone के लिजिएगा वरना मत लिजिएगा यहोप कुछ नहीं जानने को मिला हो मिलते हैं मैं अगले वीडियो में तब तक लिए जैहिन थैंक्स फॉर वाचिंग इस व